replica cars यानी कम कीमत में एक असली लग्जरियस गाड़ी का मज़ा देने वाली गाड़ी। replica cars उनके लिए होती है जिन्हें एक शानदार ब्रांडेड गाड़ी तो खरीदनी है, पर उनकी जेब ऐसा करने से उनको अनुमति नहीं देती, जिसकी वजह से आजकल replica कार के किट्स डिमांड में आने लगे हैं। कई सारे मॉडिफायर सब इस हद तक गाड़ी को मॉडिफाई करते हैं कि असली ब्रांडेड गाड़ी और मॉडिफाइड गाड़ी को पहचानना लगभग लगभग नामुमकिन हो जाता है। आपके पुरानी गाड़ी पर ये बॉडी किट लगवाया जाता है। इस बॉडी किट की प्राइसिंग असली कार से बहुत ही कम होती है। नॉर्मल गाड़ियों को लग्जरियस गाड़ियों में बदलने का ट्रांसफॉर्मेशन आसान नहीं होता। इस टाइप का मॉडिफिकेशन करना भी किसी के बस की बात नहीं होती। इसके लिए प्रोफेशनल मॉडिफायर्स की आवश्यकता होती है। वैसे इस तरह की रिप्लिका और बॉडी किट्स इंडिया में लीगल नहीं है, पर इनको पहचानना ही इतना मुश्किल हो जाता है कि एक असली गाड़ी और मॉडिफाइड रिप्लिका गाड़ी को पहचानना नामुमकिन हो जाता है। कुछ लोग क्लासिक लग्जरियस गाड़ियों के दीवाने होते हैं तो कुछ लोग क्लासिक स्पोर्ट्स कार के दीवाने होते हैं। रेयर क्लासिक लग्जरियस गाड़ियों के मॉडिफिकेशन किट्स देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। लैम्बोर्गिनी के रिप्लिका की बात करें तो आज तक हमें बहुत से replica cars देखने मिले हैं, पर यहाँ पर लैम्बोर्गिनी काउंटेच इस गाड़ी के रिप्लिका को बनाया गया है। लैम्बोर्गिनी काउंटेच लैम्बोर्गिनी की स्पोर्ट्स कार थी जो 1974 में लॉन्च हुई थी और 1990s तक इसका प्रोडक्शन चला था। गाड़ी उस वक्त के हिसाब से फास्टेस्ट और मॉडर्न स्पोर्ट्स गाड़ियों में से एक गाड़ी थी। बात करें इस गाड़ी की रिप्लिका गाड़ी की तो इसे मुंबई में कई बार देखा गया है, जो ये गाड़ी रेड ग्लॉसी पेंट में मॉडिफाई हुई है। गाड़ी आगे से ओरिजिनल काउंटेच से बहुत ही सिमिलर है, जहां पर हेडलैम्प्स हुंडई एसेंट से लिए गए हैं, जो ओरिजिनल काउंटेच की याद दिलाते हैं। गाड़ी काउंटेच के LP 5000 QV इस वर्जन पर आधारित है, जो 1985 में लॉन्च हुआ था। ये लिमिटेड एडिशन वर्जन बहुत ही पॉपुलर भी हुआ था। गाड़ी में 345 सेक्शंस से, जो मस्कुलर व्हील आर्च के साथ गाड़ी के साइड्स को बेहतरीन लुक देते हैं। गाड़ी के पीछे रियर एग्जिस्ट है, साथ ही टेल लाइट्स और स्पॉयलर्स गाड़ी को एक अलग ही अंदाज देते हैं। इस गाड़ी को पूरी तरह से बिल्ड किया गया है। गाड़ी का इंटीरियर भी अब बहुत ही बदल गया है। ये गाड़ी ओरिजिनल लैम्बोर्गिनी काउंटेच की याद दिलाती है, जो अब दुनिया भर में लैम्बोर्गिनी काउंटेच ये गाड़ियाँ बहुत ही कम बची है। Ford GT40 high performance racing car थी। ये गाड़ी उस वक्त के फोर्ड्स एडवांस व्हीकल पर आधारित थी। गाड़ी 1964 में लॉन्च हुई थी और इसमें खास बात यह थी कि ऐसी सिर्फ 105 गाड़ियां ही बनाई गई थी। यहाँ पर जो गाड़ी है उसे रेस्टेक इंडिया इस मॉडिफायर ने मॉडिफाई किया है।
जो बेंगलोर में है। और पिछले वाले रिप्लिका के जैसे ही ये गाड़ी भी बहुत हद तक ओरिजिनल फोर्ड GT 40 के जैसे दिखती है। गाड़ी का इंजन पीछे की तरफ है। खास बात यह है कि गाड़ी के आगे की साइड और पीछे की साइड फेंडर के साथ उठाई जा सकती है। एयरस्कोप साइड में है। गाड़ी के अलॉयज ऑरेंज कलर के साथ पीछे की साइड पर टेल लाइट्स क्लासिक डिजाइन में है। गाड़ी का इंटीरियर भी अब स्पोर्ट्स कार से इंस्पायर्ड है, जहां पर स्पोर्टी स्टीयरिंग, सीट्स और स्विचेस नजर आते हैं। फोर्ड GT high performance और रेसिंग कार के तौर पर फेमस थी। वैसे ही ये मॉडिफाइड गाड़ी भी हाई परफॉर्मेंस वाली है, जिसमें रेसिंग का इंजन है। डी टाइप ये जैगुआर का फेमस कार लाइनअप है। ये कार लाइनअप 1957 में लॉन्च हुआ था। गाड़ी का मुख्य उद्देश्य रेसिंग था। इसको 1955, 56 और 57 के रेसेस में दिखाया गया था। और इस गाड़ी की खास बात यह है कि जैगुआर ने ऐसी सिर्फ और सिर्फ 53 कार्स ही बनाई थी। गाड़ी तब मोनोक्यू प्लेटफॉर्म और एरोडायनेमिक शेप में बनी पहली गाड़ी थी। इस गाड़ी का रिप्लिका मॉडल कोलकाता में है। गाड़ी पर बड़ा स्पॉइलर है। साथ ही गाड़ी में अब 2 लीटर का पेट्रोल इंजन भी मिलता है। ओवरऑल गाड़ी का यह मॉडिफिकेशन कमाल का है। प्रीमियर 100 NE ने पूरे दशक को एक सेडान कार से परिचित कराया था। गाड़ी इंडिया के सबसे आइकॉनिक गाड़ियों में से एक थी। यहाँ पर गाड़ी को 1947 मॉर्गन इस गाड़ी में बदला गया है। प्रीमियर से मॉर्गन का ट्रांसफॉर्मेशन अच्छा है। खास बात यह है कि इसको हाथों से बनाया गया है। गाड़ी की बॉडी फाइबर ग्लास से बनी है और गाड़ी का टॉप अब सॉफ्ट टॉप है। कन्वीनियंस के अनुसार बदला जा सकता है। इस गाड़ी के ट्रांसफॉर्मेशन से लेकर कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिल सकी है, पर जिस किसी ने भी इस गाड़ी को मॉडिफाई किया होगा उस मॉडिफायर का स्किल कमाल का होगा। यहाँ पर दरअसल कॉन्टेसा है। कॉन्टेसा को मस्टैंग में बदला गया है। ये गाड़ी एग्जैक्टली मस्टैंग के जैसे तो नहीं दिखती, पर यह गाड़ी 1996 मैच 1 सीरीज लेजेंडरी कार के जैसे दिखती है। गाड़ी को मॉडिफाई किया है ऑटोमोटिव कस्टम शॉप ने। साथ ही साइड में रियर व्हील आर्च और उस आर्च में ही एयरस्कोप लगा है। गाड़ी में स्पोर्टी रूफ और सी पिलर को नए से लगाया गया है। कॉन्टेसा के डायमेंशंस बड़े हैं, जिसका उपयोग इस मॉडिफायर ने अच्छी तरह से किया है। गाड़ी के पीछे 3 स्लेट टेल लैंप्स लगे हैं, जो पुरानी मस्टैंग में होते थे। व्हील्स के साथ व्हील आर्च में भी चेंजेस हुए हैं। गाड़ी का सुपर लॉन्ग हुड और हुड के ऊपर लगा एयर इनटेक अच्छे लुक में है। अब गाड़ी पूरी तरह से रेस्ट्रो अमेरिकन कार दिखती है।
ये गाड़ी कोई मॉडिफाइड गाड़ी या फिर मॉडिफाइड बॉडी किट नहीं है। ये गाड़ी made in India roadster sports गाड़ी है जो पिछले कुछ दशक में लॉन्च हुई थी। आपको शायद ही पता होगा कि महाराष्ट्र के अलीबाग में चिंकारा मोटर्स नाम की कंपनी है जो ऑटो, मरीन, ATV और एविएशंस मैन्युफैक्चरर है। उन्होंने इस गाड़ी को बनाया था। ये गाड़ी रोडस्टर बॉडी टाइप की गाड़ी थी जिसमें 1.8 लीटर पेट्रोल इंजन था। गाड़ी में 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स था। साथ ही ये गाड़ी 190 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार हासिल करने में सक्षम थी। गाड़ी का सस्पेंशन कस्टमर्स के हिसाब से अल्टो या फिर पुराने वाली बलूनों का यूज़ किया जाता था। पर इस गाड़ी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक था कि ये गाड़ी फाइबर ग्लास बॉडी से बनी थी। इंडियंस को फाइबर ग्लास बॉडी वाला ट्रेंड पसंद नहीं है क्योंकि इसके बड़े निगेटिव पॉइंट्स होते हैं, क्योंकि ये जल्दी डैमेज हो जाता है। गाड़ी में 13 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता था। गाड़ी की डिज़ाइन कुछ इतनी बेहतर नहीं थी, पर एक स्पोर्ट्स कार के हिसाब से अच्छी थी। ये गाड़ी सिर्फ 2 सीटर थी। गाड़ी की प्राइसिंग रखी गई थी 7.5 लाख रुपीज़, जो ओरिजिनल रोडस्टर से बहुत ही सस्ती थी। पर अगर ये गाड़ी आज के ज़माने में लॉन्च हुई होती तो शायद हिट रहती, क्योंकि अब भारतीयों को ऐसे ट्रेंड्स पसंद आने लगे हैं। पर ऐसी गाड़ियाँ इंडियन रोड कंडीशंस के हिसाब से प्रैक्टिकल नहीं होती। बेसिकली यहाँ पर रोडस्टर की replica कार हमें देखने मिली है। बिग डैडी कस्टम्स ये मॉडिफिकेशन की दुनिया में अब एक बड़ा नाम हो चुका है जो बेहतरीन गाड़ियों को मॉडिफाई करता है। इन्होंने शेवरोलेट ऑप्ट्रा को इलेरॉन इस गाड़ी में ट्रांसफॉर्म किया है। हम सबको पता है कि शेवरोलेट ऑप्ट्रा सेडन गाड़ी थी जो इंडिया के अंदर इतनी पॉपुलर नहीं हो सकी। 4 डोर सेडन कार थी और उसको उन्होंने 2 डोर फास्टबैक में कन्वर्ट किया है। गाड़ी की बॉडी कम्प्लीटली स्टील और एल्यूमिनियम से बनी है। रेसिंग स्ट्रिप और कस्टम अलॉयस ने गाड़ी को अच्छा लुक दिया है। गाड़ी के पीछे की साइड भी अब इलेरॉन से बहुत ही मिलती जुलती है। गाड़ी का इंटीरियर भी अब बहुत हद तक मॉडिफाई हुआ है। तो दोस्तों ये थे वो कुछ मॉडिफिकेशंस जिनको नॉर्मल गाड़ियों से एक क्लासिक लग्जूरियस स्पोर्ट्स कार में ट्रांसफॉर्म किया है। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सी गाड़ी अच्छी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में तो बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।